सब्सक्राइब कीजिए student point academy चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए स्टडी से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello students, welcomes you. Uh, today we are going to start the new topic of your subject maths, that is pattern. आज हम पैटर्न के बारे में पढ़ने वाले हैं और ये पैटर्न जो है ये बहुत ही बढ़िया और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है बच्चों, क्योंकि ये पैटर्न जो है जैसे मान लीजिए आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जाते हैं या फिर आप आगे चल के अगर नवोदय एग्जाम में अगर जाते हैं या फिर किसी स्कॉलरशिप एग्जाम को अगर फाइट करते हैं तो वहाँ पर इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और इसलिए पैटर्न्स ये आपके syllabus में इंक्लूड किया गया है ताकि आपको भी पता चले कि पैटर्न्स कैसा है, क्या होता है और किस तरह से इसे, इसके क्वेश्चन होते हैं और कैसे इसे सॉल्व किए जाते हैं। तो स्टूडेंट्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप चाहते हैं कि हम इस तरह के वीडियोस आपके लिए हमेशा लेकर आते रहें। तो आइए बच्चों स्टार्ट करते हैं। सो द पैटर्न, पैटर्न मतलब क्या होता है? पैटर्न्स यानी एक प्रकार, हर चीज का एक पैटर्न होता है। हमारा भी एक पैटर्न है, ह्यूमन बींग्स का भी एक पैटर्न है। क्या पैटर्न है? हमें दो आंखें हैं, कान है साइड में, नाक है, आंखों के नीचे मुंह है, एक फेस है, ओके, ये हमारा पैटर्न है। हर चीज का एक पैटर्न होता है। ट्री का एक पैटर्न होता है, ट्री के लीव्स का एक पैटर्न है, लीव्स पत्तियां, पत्तियों का एक पैटर्न होता है। कैसे होता है पत्तियों का पैटर्न? इस तरह से। सभी पत्तियां देखेंगे तो इसके अंदर इसकी वेन्स इस तरह से होती है, सभी में होती है, हर किसी का एक स्पेशल पैटर्न होता है, ओके। पर यहाँ पर जो हम पैटर्न की बात कर रहे हैं ये मैथमेटिकली हम सीखने वाले हैं, okay. So students, note the pattern in the sequence of letter below. जो यहाँ पर लेटर्स दिए हुए हैं इनके पैटर्न देखिए। पहला क्या है? ए, फिर है बी, फिर से ए आया, फिर बी आया, A B A B A B. मतलब ये पैटर्न कौन सा है? ये पैटर्न है A B A B pattern, okay. अब मुझे बताइए अगर हमने यहां पर और दो बॉक्स बना दिए तो बताइए स्टूडेंट्स यहां पर क्या आएगा? ए बी, फिर से यहां पे आ जाएगा ए और फिर से आ जाएगा बी, ओके, क्योंकि ये इस तरह से पैटर्न फॉलो कर रहा है। यहां पर देखिए नीचे वाला pattern A A B A A B A A B, मतलब यहां पर कौन सा पैटर्न फॉलो हो रहा है? यहां पर पैटर्न फॉलो हो रहा है ए ए बी वाला पैटर्न। अब मान लीजिए हमने यहां पर थ्री बॉक्स और खुद बना लिए, ओके। अब बताइए आगे के पैटर्न क्या होंगे? तो आगे के पैटर्न भी क्या होंगे? ए ए बी। अंडरस्टैंड? समझ में आ रहा है, है ना? इजी, बहुत इजी है। So look at the pattern below, which one is like A B A B, which one like A A B A A B and which one like A B C A B C. देखिए अलग अलग पैटर्न्स यहाँ पर दिए हुए स्टूडेंट्स, और इन पैटर्न में हमें पहचानना है कि कौन सा पैटर्न ए बी ए बी वाला है, कौन सा पैटर्न ए ए बी वाला है और कौन सा पैटर्न ए बी सी वाला है। कैसे पहचानेंगे? जिसमें अभी जैसे एग्जाम्पल देखते हुए आपको समझाते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए, एक यहाँ पर रेड बॉक्स है और एक येलो बॉक्स है, फिर रेड बॉक्स है, फिर येलो बॉक्स है। तो जो भी चीज पहले आएगी उसे आप ए मान लीजिए, उसके बाद जो आएगी उसे बी मान लीजिए। अब उसके बाद यहाँ पर आई है तो इसे सी नहीं मान सकते, क्यों? क्योंकि ये सेम थिंग रिपीट हो रही है। जैसे यहाँ पर रेड बॉक्स था ऐसा वाला सेम चीज यहाँ रिपीट हो रही है, तो इसके लिए हमने ए लिया था तो हमें इसके लिए ए लेना पड़ेगा, और इसके लिए हमने बी लिया था तो इसके लिए भी हमें बी लेना पड़ेगा। तो ये ऐसे होता जाएगा A B A B. It means ये कौन सा पैटर्न है स्टूडेंट्स? ये है A B A B pattern. तो यहाँ हम लिखेंगे A B A B pattern. Okay, अब यहाँ पर देखिए ये ट्रायंगल ग्रीन कलर में है और सीधा है, इसे हमने ए ले लिया। अब दूसरा ट्रायंगल देखिए, ये भी ग्रीन कलर में सीधा है और ये दोनों जो है ये एक जैसे है, तो इसके लिए अगर हमने ए लिया है तो इसके लिए भी ए लेना पड़ेगा। अब ये जो ट्रायंगल है ये उल्टा है और इसका कलर भी अलग है, तो इसके लिए हम बी ले लेते हैं। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। ओके, तो अब इस ग्रीन ट्रायंगल को देखिए, ये ट्रायंगल इसके जैसा है। ओके, ये दोनों ट्रायंगल से ए वाले ट्रायंगल से मे, मेल खाता है। ओके, समान है, तो यहाँ पर हम इसे ए ले लेंगे और इसे भी ए ले लेंगे और इसे ले लेंगे बी। तो यहाँ पर आप पैटर्न देख रहे हैं क्या बन गया, A A B A A B. तो यहाँ पे हम लिख लेंगे A A B A A B pattern. Okay, आइए और एग्जाम्पल देखते हैं, है ना, बहुत इजी है, बहुत बढ़िया है और बहुत इजी, आप आसानी से इसे कर लेंगे। अब यहाँ देखिए स्टूडेंट्स, ये एक फ्लावर है, फिर लीव्स है, फिर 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 फ्लावर है, फिर लीव्स है, सब एक जैसे हैं। अगर हमने इसे ए ले लिया तो इसे बी लेना पड़ेगा, तो इसे हम सी लेंगे क्या? बिल्कुल नहीं, क्योंकि ये किसके जैसा है, इसके जैसा है। तो इसके लिए हमने ए लिया तो ये भी ए हो जाएगा, ये भी बी, ए बी, मतलब ये जो पैटर्न, ये कौन सा पैटर्न है, A B A B pattern. तो यहाँ पर हम लिखेंगे ए बी ए बी। अब यहाँ देखिए स्टूडेंट्स, ये एक फ्लावर है, फिर ये उल्टा फ्लावर है। अब यहाँ पर देखिए ये फ्लावर और ये फ्लावर एक जैसे हैं, ये फ्लावर और ये फ्लावर एक जैसे हैं। तो इस फ्लावर के लिए अगर हमने ए लिया तो इस फ्लावर के लिए हमें बी लेना होगा। अब ये और ये इक्वल है तो ये ए हो जाएगा, और ये और ये इक्वल है तो ये बी हो जाएगा। मतलब ये कौन सा पैटर्न है, A B A B pattern है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे A B A B, understand. उसके बाद फिर आगे चलते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ देखिए ये इमेज अलग है, ये अलग है और ये अलग है, ये अलग फ्लावर है, ये अलग फ्लावर है और ये अलग है। तो यहाँ पे हम इसके लिए ये जो अलग चीज दिख रही है इसके लिए हमने ए ले लिया, फिर इससे डिफरेंट ये है इसके लिए हमने बी ले लिया, और इसके लिए हम ले लेते हैं सी। अब देखिए ये जो पैटर्न है ये फिर से रिपीट हो रहा है, ये ए वाला पैटर्न वापस आ गया तो इसे ए मान लो, ये रेड वाला फ्लावर यहाँ पे वापस आ गया तो इसे ये बी होगा, और ये सी वाला पैटर्न वापस आ गया तो ये सी होगा। तो इस तरह से ये ए बी सी ए बी सी। कौन सा पैटर्न है students? A B C, A B C वाला। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे A B C, A B C pattern. Understand? Now look at here. अब यहाँ पर देखिए एक एलिफेंट है, एक डोंकी है, ओके, और हॉर्स है, नहीं जिराफ है, ओके। एलिफेंट, हॉर्स और जिराफ, यहाँ पर तीन अलग है फेस। तो एलिफेंट के लिए हमने ए ले लिया, हॉर्स के लिए हम ले लेते हैं बी, और जिराफ के लिए हम ले लेते हैं सी। ओके, तो ये भी हो जाएगा ए, ये बी और ये सी। क्यों, क्या हो रहा है? क्योंकि हर आफ्टर इंटरवल में ये अपने पैटर्न को रिपीट कर रहे हैं, है ना। तो इसलिए ये जो पैटर्न है ये कौन सा पैटर्न हो गया students? A B C, A B C pattern हुआ, है ना, है ना इजी। नाउ अब देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन है। Question says that in the above boxes below, sorry in the boxes below make a pattern of your own like A A B A A B. मतलब आपको खुद का एक पैटर्न बनाना है, जो पैटर्न कैसा होगा, ए ए बी वाला होगा। तो बहुत सिंपल है, ए ए बी मतलब मान लीजिए मैंने पहले अगर सर्कल बनाया है, अब पैटर्न क्या है, ए ए बी। पैटर्न क्या है students? A A B A A B A A B, ये वाला पैटर्न हमें बताना है। तो हमने ए के लिए सर्कल लिया है, तो दूसरे ए के लिए भी हमें क्या करना होगा, सर्कल लेना होगा। अब बी के लिए मान लीजिए हमने ट्रायंगल ले लिया, ओके। अब जहां पर ए आएगा वहां पर सर्कल बनाना है, जहां पे बी आएगा वहां ट्रायंगल बनाना है। तो देखिए circle circle triangle, circle circle triangle हो गया। मतलब ये जो पैटर्न हो गया कौन सा हो गया, A A B A A B वाला पैटर्न हो गया, है ना। कौन सा पैटर्न हो गया स्टूडेंट्स ये, A A B A A B. Understand, है ना easy. Now in the pattern given below draw the picture which follow. अब यहाँ पर देखिए आपको क्या कर रहा है, ऊपर हमने पैटर्न बताने बोला था, अभी यहाँ पर उन्होंने बोला है कि आपको पिक्चर बनाना है। तो अब देखिए पिक्चर को हम ऑब्जर्व करेंगे यहाँ पर कि किस तरह से ये पिक्चर्स यहाँ पर बनी हुई है। सो लेट्स ऑब्जर्व इट। यहाँ पर देखिए थ्री टाइम स्टार और एक बार हैश दिया हुआ है, तीन बार स्टार और एक बार हैश, तीन बार स्टार और एक बार हैश। ये पता है ना आपको स्टार हैश मोबाइल में होते हैं, है ना। तो यहाँ पर देखिए three star hash, three star hash, three star hash, तो आगे भी इमेज कैसे बनेंगी, थ्री स्टार और हैश, बस, है ना इजी। मतलब इसी पैटर्न को हमें फॉलो करना है कि भाई ये पैटर्न इस तरह से चलते आ रहा है, तो यहाँ पर जो फिलिंग द ब्लैंक्स है वहां पर क्या होगा, वहां पर भी वही होगा, क्योंकि पैटर्न आफ्टर ऑल खुद को रिपीट करता है। अब यहां देखिए students, three time star two time hash, three time star two time hash, three time star two time hash. तो यहां पर भी क्या आ जाएगा, three time star and two times hash. है ना इजी? इसे ही तो कहते हैं पैटर्न। बहुत इजी है ना? आई होप दैट ये पूरा टॉपिक आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा। और इसकी फटाफट फोटो खींच के मुझे भेजना है, ओके, होमवर्क, और इसे अपने नोटबुक में भी बनाना है, और जो पॉसिबल है उसे नोटबुक में भी बनाए और इसमें भी लिखे। नाउ और आगे अदर क्वेश्चन देखते हैं स्टूडेंट्स। देखिए जो बहुत बढ़िया क्वेश्चन है और अच्छे से समझेंगे। Spot the pattern and fill the empty boxes. अब ये जो एम्प्टी बॉक्सेस है आपको फिल करना है। अब ये जो एरो है, देखिए ये एरो किस तरह से शो हो रहा है। मैंने क्या कर दिया, मान लीजिए यहाँ पर हमने एक सर्कल बनाया, ये स-, ये एरो जो है ये सर्कल बना रहा है, पता है कैसे? देखिए ये ऊपर की ओर जा रहा है, ये सर्कल ऐसे घूम रहा है, ये गया ऊपर की ओर, अब ये सर्कल इधर गया, अब ये इधर आया और ये इधर आया। अब आप फॉलो कीजिए, ऑब्जर्व कीजिए, देखिए ऊपर की ओर जा रहा है, ये गया ऊपर की ओर, उसके बाद ये गया इधर, ये वाला, फिर ये डाउन, तो ये देखिए ये हो गया डाउन, उसके बाद ये लेफ्ट की ओर जा रहा है, तो ये देखिए ये हो गया लेफ्ट। मतलब सर्कल देखिए इस तरह से क्लॉकवाइज, जैसे घड़ी घूमती है ना, वैसे ये घूम रहा है। ओके, तो पहले अब आ-, आइए अब इसके आगे के पैटर्न बनाएंगे। कैसे? पहले ऊपर की ओर up side, then right side, then down side and then left side. Okay, U for up side, R for right side, D for down side और एल फॉर लेफ्ट साइड। तो अब क्या है, ये अप साइड है और ये है राइट साइड, तो राइट के बाद क्या है, डाउन, तो यहां पर हम बनाएंगे इस, इसे इस तरह से डाउन साइड। ओके, डाउन के बाद क्या है, लेफ्ट साइड, मतलब इधर। ओके, अब यहाँ पे पैटर्न खत्म हो जाता है। फिर यहाँ पे देखिए इसके बाद देखिए ये और ये दोनों इक्वल है। ओके, दोनों इस तरफ शो कर रहे हैं। इसके बाद क्या आएगा, अगर आप इसे और अच्छे समझे तो यहां से देख सकते हैं, इसके बाद घड़ी ऐसी घूम रही, इसके बाद ऊपर वाला एरो और ऊपर वाले के बाद राइट साइड वाला एरो, है ना सिंपल। बस ये पैटर्न हमें समझना है। उसके बाद लीव्स को देखिए, लीव्स को भी आप ऐसे ही समझ लीजिए, arrow arrow down arrow left arrow, देखो ऊपर के जैसा ही है, बस इसमें एरो के बदले लीव्स रखी गई है। अब आइए इसे सॉल्व करते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए स्टूडेंट्स, पहले ऊपर की ओर, फिर right side, then down side, then left side. अब लेफ्ट साइड क्या क्या आएगा, वापस ऊपर की ओर, तो फिर से हम इसे लीव्स यहाँ पर इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे। ओके, उसके बाद इस तरह से लीव्स ड्रॉ होगी, उसके बाद इस तरह से लीव्स ड्रॉ होगी, ओके, और उसके बाद फिर लीव्स ड्रॉ होगी इधर लेफ्ट साइड में। ओके, अब इसके बाद वापस ऊपर की ओर, अप साइड, है ना इजी। बस यही तो पैटर्न हमें समझना है। अब ये पैटर्न देखो खुद को रिपीट कर रहा है, ये देखो ये दोनों सेम है, ये दोनों सेम है, ये दोनों सेम है और ये भी सेम है, है ना। इस तरह से पैटर्न हमें रिपीट करना है ना इजी, इट्स वेरी इजी। अब यहाँ देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमें क्लॉक बता रहा है। सबसे पहले अभी यहाँ पर देखो कितने बजे, यहाँ पर एक बजा है, यहाँ पे दो बज गए, यहाँ पे पूरे तीन बज गए। Okay, here one o'clock, two o'clock, three o'clock, now four o'clock, five o'clock. पांच के बाद कितने बजेंगे, सिक्स। तो बड़ा कांटा इस पे लगा दीजिए और छोटा कांटा नीचे, that is six o'clock. Then seven o'clock, तो बड़ा कांटा तो यही रहेगा और छोटा वाला यहाँ पे, दैट सेवन ओ क्लॉक। और सेवन ओ क्लॉक के बाद कितने बज जाएंगे, एट ओ क्लॉक। तो ये आ गया एट ओ क्लॉक, है ना इजी, वेरी इजी। अब यहाँ पे देखिए स्टूडेंट्स, पहले दिया है ए ए, ओके, फिर बी बी, फिर सी सी, ओके। अब यहाँ पर देखिए हो कैसा रहा है, आप ए को मिरर में देखिए तो ये ऐसा ही दिखेगा। ये बी है, बी को अगर आप मिरर में देखेंगे तो बी उल्टा दिखाई देगा। ये सी है, सी को अगर आप मिरर में देखोगे तो ऐसा दिखाई देगा। अब सी के बाद क्या आता है, डी, ओके, सी के बाद आता है स्टूडेंट डी, थोड़ा ऊपर कर रहे इसे, सी के बाद आएगा डी, और डी को जब हम मिरर में दिखेंगे तो वो कैसा दिखेगा, इस तरह से उल्टा, है ना। तो ये है आगे का पैटर्न, है ना इजी, बहुत इजी है। ओके, अब यहां पर देखिए स्टूडेंट, यहां पर है थ्री लीव्स, यहां पर फोर लीव्स, ओके, या पीटल्स कहिए। मान लीजिए अगर ये फ्लावर है तो ये फ्लावर की तीन पीटल्स है, तीन पंखुड़ी, यहाँ पे चार पीटल, फोर पीटल्स है या फाइव पीटल्स है। उसके बाद सिक्स पीटल्स, सेवन पीटल्स और एट पीटल्स यहाँ बनने वाली है। तो आइए अब बनाते हैं। ये फाइव पीटल्स है तो इसके बाद कितनी पीटल्स बनेंगी, सिक्स पीटल्स, इस तरह से, है ना इजी। आपको ड्राइंग करने में मजा आता है? मुझे आता है, है ना, मुझे बहुत पसंद है ड्राइंग करना, पर मेरी ड्राइंग उतनी अच्छी नहीं है, आपकी बहुत अच्छी होगी, है ना। तो आप बहुत अच्छे से इसे ड्रॉ करना। देखिए एक रंगोली बन गई ना। अभी दिवाली भी आने वाली है। दिवाली में पता है जो बिंदु वाली रंगोली होती है ना, जिसमें इस तरह से point बनाए जाते हैं, ओके, फिर point को आपस में मिलाकर कुछ पैटर्न बनाया जाता है, ओके, ये, ये क्या है? ये पैटर्न वाली रंगोली ही तो है। अब यहाँ देखिए, 1 2 3 4 5 6 और ये हो गई 7। इसके बाद कितने बनेंगे? 8। 1 2 3 4 5 6 7 एंड देन 8, है ना, बन गया पैटर्न। तो आपको भी इस तरह से पैटर्न बनाने हैं। अब देखिए आगे का पैटर्न देखते हैं, क्या कहता है ये पैटर्न, 1 इंटू 1 1, फिर उसके बाद क्या हुआ, 2 इंटू 2 4, फिर 3 इंटू 3। अब देखिए पहले क्या किया गया स्टूडेंट्स, पहले किया गया 1 इंटू 1, फिर 2 इंटू 2, फिर 3 इंटू 3। तो अब क्या करेंगे, 4 इंटू 4, फिर क्या करेंगे, 5 मल्टीप्लाई बाय 5। देखिए अब आ गया लाइन से 6 मल्टीप्लाई बाय 6, देन 7 मल्टीप्लाई बाय 7, और फिर करेंगे 8 मल्टीप्लाई बाय 8। अब जो भी इसका आंसर होगा वो लिख लेंगे। तो 4 फोर ज़ा 16, 5 फाइव ज़ा 25, 7 सेवन ज़ा 49 और 8 एट ज़ा होता है 64। ओके, और आपको पता है ये क्या है, 1 का स्क्वायर 1, 2 का स्क्वायर 4, 3 का स्क्वायर 9, 4 का स्क्वायर 16, 5 का स्क्वायर 25, 6 का स्क्वायर 36, 7 का स्क्वायर 49 और 8 का स्क्वायर 64। मतलब जिस नंबर को उसी नंबर से अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो उसे कहते हैं उसका स्क्वायर। मतलब 8 कितनी बार, 8 2 टाइम, तो 8 के ऊपर 2 इज इक्वल्स टू 64। ये भी मैथ्स है और ये आप आगे क्लासेस में पढ़ेंगे। अब आइए इससे फॉलो करते हैं। ये जो है ये भी पैटर्न एक तरह का टेबल है, जैसे 5 का टेबल, फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री आर फिफ्टीन, फिफ्टीन के बाद क्या आता है 5 के टेबल में 20, 20 के बाद 5 के टेबल में क्या आता है 25, 25 के बाद 5 के टेबल में 30, 30 के बाद 35, then after 35 it's 40, then after the 40 it's 45, then after 45 it's 50, and then after 50, 50 के बाद क्या आएगा 55। इसका मतलब ये नहीं कि 5 का टेबल सिर्फ 50 तक ही होता है, आप जहां तक बढ़ाना चाहें वहां तक लेके जा सकते हैं। इसके आगे अगर एक बॉक्स बनता तो क्या हो जाता स्टूडेंट्स, 60। ओके, नाउ 2 9 16, देन ब्लैंक 30। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें पैटर्न पहुंचा, पहचानना है कि यहाँ पर कौन सा पैटर्न फॉलो हो रहा है। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर है 2, 2 के बाद 9, 9 के बाद 16, फिर ब्लैंक, फिर 30, फिर 44। ऐसा तो कोई टेबल भी नहीं होता, 2 का टेबल भी ऐसा नहीं होता। फिर इसमें क्या किया गया है, ऐसा क्या हुआ है जो इस तरह से पैटर्न बना है? ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। जब हम स्कॉलरशिप के एग्जाम देने जाते हैं ना, वहां कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या होगा, और इन्हीं पैटर्न्स को सीखने के लिए तो हम पैटर्न सीख रहे हैं। और इसलिए इस तरह से देखिए, अभी हमने small small easy easy question पढ़ा, अब आए थोड़े से डिफिकल्ट लेवल पर। अब ये लेवल क्या कहता है देखिए, अगर हम 2 में 7 को प्लस कर दे तो क्या आ जाएगा 9, ये आ गया 9। फिर 9 में अगर हम 7 ऐड कर दे तो आ जाता है 16, तो ये आ गया 16। 16 में फिर हम 7 ऐड कर दे तो ये आ जाता है 23, तो यहाँ हम लिखेंगे 23। फिर 23 में अगर हम 7 ऐड कर दे तो वो हो जाता है 30, ये देखिए 30। फिर 30 में अगर हम 7 ऐड करें तो ये आ जाएगा 37। देन 37 में, अब नीचे लिख लेते हैं, ओके, 37 में अगर हम 7 ऐड कर दे तो 7 7 14, इट मीन्स ये आ जाता है 44, तो ये ऊपर आ गया। अब 44 में अगर हम 7 ऐड कर दे तो ये क्या आ जाएगा स्टूडेंट्स, 51। सो नाउ स्टूडेंट्स 51, अब 51 में क्या करना है हमें, 51 प्लस 7 क्या हो जाएगा, इट विल बी 58। ओके, देन 58 प्लस 7 क्या आ जाएगा स्टूडेंट्स, 65। देन 65 प्लस 7 कितना आएगा, डू योरसेल्फ, ये खुद कीजिए, है ना इजी। अब इसके बाद के जो, अ, पैटर्न्स के जो दूसरे एग्जाम्पल हैं इसे हम करेंगे next part of the videos में, है ना। आज के इस वीडियो में इतना ही। आई होप दैट पैटर्न क्या होता है और किस तरह से पैटर्न के क्वेश्चन होते हैं बच्चों आपको समझ आ गए होंगे, है ना। और अगर वीडियो पसंद आया है और पूरा सब कुछ समझ में आया तो कमेंट में जरूर लिखिए और मुझे बताइए, और फटाफट इसे सॉल्व करके, अ, इसका फोटो लेकर मुझे व्हाट्सअप जरूर कीजिए। और हमारा व्हाट्सअप ग्रुप भी है अ-, अलग से एक बना हुआ, जो स्टूडेंट्स नए हैं जो हमारे साथ व्हाट्सएप में लिंक्ड नहीं है, अगर वो जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में, अ, व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक दी हुई है, आप वहां पर जाकर लिंक पर क्लिक करके आप व्हाट्सएप में कनेक्ट हो सकते हैं। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ख्याल रखिए और सावधान रहिए।